Hi everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम Preet Tiwari है। मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो ढूंढ के लाई हूँ। अगर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा टैनिंग है, डलनेस है, डार्कनेस है, धूप में जाने की वजह से स्किन काला हो चुका है, गर्मियों की वजह से स्किन जल चुका है, काला हो चुका है, तो सारी चीज़ों का सोल्यूशन सिर्फ और सिर्फ इसी एक वीडियो में मिलने वाला है। एंड बहुत ज़्यादा Makeup वगैरह की वजह से भी स्किन के पोर्स में जो हमारे क्रीम वगैरह चला जाता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन डल डैमेज होने लगती है। Specially dry and sensitive skin वालों की स्किन बहुत ज़्यादा जल्दी इफेक्ट करती है एंड झुर्रियाँ, रिंकल्स वगैरह आने लगता है एंड Dark sports भी आ जाते हैं। तो इन सभी चीज़ों के लिए आज का वीडियो है। वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है, तो वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि इसी तरीके की न्यू न्यू वीडियो की अपडेट आप लोगों से मिस ना हो। तभी मैं नहाई नहीं हूँ क्योंकि मुझे वीडियो शूट करना था, आप लोगों के साथ शेयर करना था। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है आपकी स्किन के लिए ही नहीं, फुल बॉडी के लिए ज़्यादा हेल्पफुल है। एंड आपकी स्किन को अगर आप इसको रेगुलर तौर पर यूज करते हो तो आपकी स्किन देखोगे कि धीरे धीरे फेयर होते जा रही है एंड एक यूनिक सा ग्लो आएगा जो आपकी स्किन ऑटोमेटिकली अंदर से शाइन करने लग जाएगी। इसके साथ साथ कुछ और स्टेप्स भी फॉलो करने हैं, तो वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, एंड तक वॉच कीजिएगा सारी चीज़ें जानने के लिए, सीखने के लिए और देखने के लिए एंड अपनी स्किन को हेल्दी, यंग और खूबसूरत बनाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
इस पैक को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया थोड़ा सा हल्दी, एक चम्मच तक, क्योंकि फुल बॉडी के लिए बना रही हूँ। उसके बाद मैं नेक्स्ट चीज़ लूँगी यहाँ पे नमक। नमक हमारी स्किन को डीप क्लीन करता है और पोर्स को ओपन करता है। जितनी भी पोर्स में गंदगी होंगी वो सारी remove करेगा। एंड उसके बाद से मैं हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं, स्क्रब ले लेते हैं। ये अरोमा का स्क्रब है, बहुत ही अच्छा ग्लो देता है, बहुत ही अमेजिंग सा इसका Result है। ये मैं अपने कस्टमर पे यूज़ करती हूँ, इसीलिए इतना बड़ा फाइल मंगाया। अगर आप खुद पे के लिए मंगा रहे हो तो आप छोटा वाला मंगाइएगा। फिर मैं अपने फुल बॉडी के हिसाब से इसको ले रही हूँ। अगर आपको फेस पे करना है तो आप उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा ले लीजिएगा। तो मैं फेस और फुल बॉडी पे किया था मैंने और बहुत अच्छा Result भी मिला मुझे। तो इतना मैंने ले लिया है। अब इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे हम लोग ग्लिसरीन। ग्लिसरीन भी हमारी स्किन को डीप क्लीन करता है और फेयर करने में काफ़ी हद तक हेल्प करता है। तो यहाँ पे मैं ग्लिसरीन ले रही हूँ, ये वाला। तो आप कोई सा भी ग्लिसरीन ले सकते हो जो भी मार्केट में मिल जाए आपको। अब एक चम्मच तक ग्लिसरीन इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहो तो दो विटामिन ई की कैप्सूल भी ऐड कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे ऐड नहीं कर रही हूँ। और थोड़ा सा शहद भी मिक्स कर सकते हो, तो शहद मेरे पास नहीं है तो मैं नहीं मिला रही हूँ। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और पूरे फेस एंड बॉडी पे अप्लाई करेंगे, मसाज करेंगे कम से कम दो से चार मिनट तक। उसके बाद नॉर्मल पानी से नहा लेना है आपको, कुछ भी शैम्पू या बॉडी वॉश वगैरह यूज यूज नहीं करना है। सॉरी, शैम्पू नहीं, बॉडी वॉश और साबुन कुछ भी यूज़ नहीं करना है। इस तरीके से देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। आपको भी बिल्कुल ऐसे ही मिक्स करना है। आप ब्रश की भी हेल्प ले सकते हो, बट मैं हाथों से ही कर ले रही हूँ।
तो इसका लुक कुछ इस तरीके का है, ये ऐसा दिख रहा है। इसको आप फुल बॉडी पे आपको यूज करना है, ये देखिए। तो चलते हैं मैं इसको।
तो आपने देख लिया कि कैसे कैसे मिक्स करना है एंड इसको मैंने मिक्स करके यहाँ पे रखा हुआ है। इसको अप्लाई कैसे करना है, पहले पूरे फेस पे आपको एक पैक की तरह अप्लाई कर देना है। मैंने रात को किया था ये वाला Makeup, जिसकी वजह से स्किन पे बहुत ज़्यादा डर्ट हो गई है, बहुत ज़्यादा कलर केमिकल यूज करने की वजह से ये मैंने बहुत फेस वॉश भी किया बट निकल नहीं रहा था। तो ये फेस पैक इस ऐसा अगर कुछ हो आपके पास आपके साथ तो ईजिली आपके फेस से डर्ट और डर्ट और गंदगी को remove करने में भी काफ़ी हेल्प करेगा। एंड आजकल तो college girls specially and office girls, कोई भी जेंट्स भी यूज कर सकते हैं, तो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये वीडियो, क्योंकि धूप में जाते हैं और स्किन काली पड़ने लग जाती है, तो वीक में थोड़ा सा तो अपने लिए भी टाइम निकालना बनता है ना। तो इस तरीके से आपको एक पैक की तरह लेयर बना लेना है पूरे फेस पे एंड हाथों पे, बॉडी पे, फुल बॉडी पे आप इस तरीके से लगाओगे। ओके, इसमें मैंने हल्दी और नमक यूज यूज किया था एंड ग्लिसरीन, ये तीनों ही आपकी स्किन को डीप क्लीन करके अंदर से निखारने में, ग्लो देने में काफ़ी हेल्पफुल हेल्पफुल होता है। इसके साथ साथ अगर आपकी स्किन एक्स्ट्रा ड्राई है तो आप इसमें थोड़ा सा कोकोनट ऑयल या फिर हनी, शहद यूज कर सकते हो। और अगर आपको नींबू सूट करता है तो आप नींबू भी ऐड कर सकते हो, बट मुझे नींबू सूट नहीं करता, मेरी स्किन एक्सेस ड्राई है, जिसकी वजह से अगर मैं नींबू लगाती हूँ तो मुझे एलर्जी टाइप का फील होता है एंड माउथ के अराउंड ब्लैक ब्लैक सा पपड़ी टाइप का जम जाता है, इसलिए मैं नींबू को स्किप करती हूँ। बट अगर आपकी स्किन ऑयली है एंड आपको नींबू सूट करता है तो आप नींबू ऐड कर लीजिएगा। तो इस तरीके से मैंने अप्लाई कर दिया है। नेक्स्ट मुझे हाथों पे भी अप्लाई करना है एंड फुल बॉडी पे मैं इसको अप्लाई करूँगी एक पैक की तरह। फुल बॉडी पे इस तरीके से अप्लाई कर दूँगी। तो मैंने यहाँ पे अपने हाथों पे, फेस पे पूरा अच्छे से अप्लाई कर लिया है, तो आपको दिख रहा होगा। अब इसको सर्कुलर मूवमेंट में इस तरीके से मसाज करना है, जहाँ पे भी आपको ब्लैकनेस है, कोहनी पे स्पेशली, गर्दन पे और घुटनों पे, जहाँ पे भी आपको ब्लैकनेस है वहाँ पे आप इस तरीके से इसको मसाज करोगे सर्कुलर मूवमेंट में, जिससे कि आपकी जो टैनिंग है, डेड स्किन है, वो निकलने में काफ़ी हेल्प मिले। इसको आपको पाँच से दस मिनट तक मसाज करना है अगर आप एक ही बार में Result चाहते हो तो। इससे पहले मैंने आपको एक और बताया था टिप्स, नारियल तेल और कुछ मिक्स करके लगाने का, अगर आप वो वीडियो नहीं देखा है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हंड्रेड परसेंट है। एक ही यूज में मेरी सारी टैनिंग चली गई थी उससे।
तो मैं इसको अपने हाथ पे, पैरों पे, गर्दन पे, पीठ पे, हर जगह अप्लाई करने वाली हूँ। एंड इसी तरीके से मसाज करके नॉर्मल पानी से जैसे हम लोग नहाते हैं वैसे मैं नहा लूँगी। तो इसी तरीके से मैं पूरा अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि मैंने Makeup जो किया था उसकी वजह से स्किन पे बहुत ज़्यादा कलर दिख रहा था और ग्लिटर भी दिख रहा था। सुबह उठी तो मेरे हस्बैंड बोल रहे ये क्या है, क्योंकि मैंने उसको दो से तीन बार फेस वॉश करके remove किया था, फिर भी वो निकला नहीं था। तो मैंने सोचा कुछ पैक बताया जाए जिससे स्किन भी ग्लो करे, फेयर हो and wrinkle, final fine line सारी चीज़ें क्लियर हो, डेड स्किन remove हो। स्पेशली अभी डेड स्किन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है क्योंकि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा पड़ रही है, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, आपके लिए नहीं सबके लिए हेल्पफुल है। तो वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कीजिएगा। एंड होठ जिसके ब्लैक पड़ जाते हैं ना, वो भी इसको इस तरीके से होठों पर अप्लाई कर सकते हैं। हाथों पे आप इस तरीके से भी कर सकते हो अपने डेड स्किन को निकालने के लिए। तो मिलते हैं पूरे बॉडी पे अप्लाई करने के बाद नहा के, और फाइनल Result मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। गर्दन पे हमारे अक्सर यहाँ पे ब्लैकनेस हो जाती है, तो यहाँ पे भी आप ज़रूर इसको इस तरीके से मसाज कीजिएगा। और मैंने गर्दन पे भी पूरा कलर अप्लाई किया हुआ था। बोलते बोलते मुंह के अंदर जा रहा है क्रीम। अरोमा का जो फे स्क्रब है बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा आपकी स्किन पे ग्लो देता है। एंड Clean up के लिए अगर आप कोई स्क्रब ढूंढ रहे हैं तो ये वाला आप ले सकते हो। मैंने इसको ऑनलाइन मीशो से मंगाया था, ये मुझे पाँच सौ कुछ रुपये में पड़ा था, इतना बड़ा डिब्बा। मैं पार्लर चलाती हूँ तो पार्लर में यूज हो जाता है, बट आप छोटा वाला लीजिएगा। ओके, तो मिलते हैं थोड़ी देर के बाद नहाने के बाद, एंड आ, क्या Result आता है वो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स मैं नहा के आ गई हूँ और हाथ और फेस काफ़ी ज़्यादा क्लीन लग रहे हैं। पता नहीं कैमरे में दिख रहा है कि नहीं, बट मुझे फील हो रहा है कि बहुत ज़्यादा क्लीन दिख रहे हैं। और जो डलनेस थी, डार्कनेस थी, वो भी काफ़ी हद तक remove हो चुकी है। एंड इस तरीके से आप हफ्ता में सप्ताह में कम से कम दो बार कीजिए तो आपकी स्किन की सारी टैनिंग, dead skin, dullness सब कुछ remove हो जाएगा और आपका स्किन ग्लो करने लग जाएगा। इसके बाद से कुछ स्टेप हैं वो भी फॉलो करने हैं, इतना ही करके नहीं छोड़ना है क्योंकि आपकी स्किन आपके आपके बॉडी के पार्ट से अलग होता है। स्किन पे डायरेक्ट धूप, धूल, मिट्टी पड़ते रहती है, तो उसकी केयर करना बहुत ज़रूरी होता है। तो उसके लिए हमको अपने डेली Skincare routine में टोनर और सनस्क्रीन वगैरह यूज़ करना चाहिए। मैं फेस वॉश यूज़ कर रही हूँ ये गार्नियर का, तो आप इसको ले सकते हो। अगर आपकी ऑल स्किन टाइप है तो कोई भी इसको यूज़ कर सकता है। तो इतना ही करके आपको नहीं छोड़ना है, आपको अपना daily skin care routine follow करना है। इसके बाद उसके बाद आप अपनी स्किन का जो ग्लो होगा वो आप फील करोगे, बहुत ही अमेजिंग होगा। तो सबसे पहले टोनर तो मैं यूज़ करती नहीं हूँ क्योंकि मुझे लगता है मेरी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव और ड्राई है, तो मैं गुलाब जल यूज़ करती हूँ। बट आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग टोनर ले लीजिएगा। टोनर से ज़्यादा डर्ट निकलने में हेल्प करता है और पोर्स क्लीन होते हैं। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी स्किन फ्रूट का, ये सारे बजट फ्रेंडली है, बहुत सस्ते रेट में आपको मिल जाता है। स्किन फ्रूट का मॉइस्चराइज़र। अगर आप साथ चाहते हो कि आप लॉन्ग टाइम तक यंग दिखो, आपकी स्किन पे रिंकल्स, दाग धब्बे ये सब ना आए, तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं, बस अपना डेली Skincare routine अच्छे से किया करो तो आपका जो फेस है वो काफ़ी खूबसूरत और यंग दिखेगा और रिंकल्स की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मैं ऐसे भर भर के मॉइस्चराइज़र लगाती हूँ। अगर आपकी स्किन भी बहुत ड्राई है तो आप इस तरीके से बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़र यूज़ किया कीजिए डेली। ओके, ऐसा नहीं है कि आपने एक दिन कर लिया तो हो गया। ये जो मैंने पैक बताया इसको तो आप हफ्ते में एक बार यूज़ करोगे, लेकिन मॉइस्चराइज़र आपको डेली यूज़ करना है। और जो हम लोग एक मेन पार्ट है हमारे Skincare routine का, जो हम लोग अक्सर स्किप कर देते हैं, तो वो आप फॉलो कीजिए। आप देखोगे कि आपकी स्किन में एक अमेजिंग सा ग्लो फर्स्ट डे से ही फील करोगे आप। एंड आपकी स्किन के जितने भी प्रॉब्लम होंगे, डार्कनेस, डलनेस, रेड स्किन, सारी चीज़ें क्लियर होने लग जाएंगी। Dark sports भी धीरे धीरे remove होने लग जाएंगे। तो इतना करने के बाद आपको छोड़ना नहीं है। आपको करना क्या है, आपको लेना है सनस्क्रीन। ये सनस्क्रीन है लोटस का, काफ़ी अच्छा है और ऑल स्किन टाइप है। आ, मुझे तो लगता है ये ड्राई स्किन के लिए बेस्ट है क्योंकि ये बहुत थिक है, थोड़ा मोटा है, पतला नहीं है। जो ऑयली स्किन होती है उनके लिए जेल बेस्ड प्रोडक्ट आते हैं, हर चीज़ मॉइस्चराइजर, जेल मॉइस्चराइजर, सनस्क्रीन, सारी चीज़ें। बट ड्राई स्किन के लिए थोड़ा सा क्रीम बेस में प्रोडक्ट आते हैं। तो ये कुछ इस तरीके का है। तो मैंने यहाँ पे स्किन पे अपने लगा लिया था, उसको पाँच मिनट का वेट करेंगे, उसके बाद आपको सनस्क्रीन लगाना है क्योंकि जो मॉइस्चराइज़र है उसका वर्क हो जाए अपने आपकी स्किन पे, उसके बाद ही आपको सनस्क्रीन अप्लाई करना है। देखिए अभी मैंने कुछ भी नहीं लगाया, स्किन अच्छे से शाइन कर रहा है, ग्लो कर रहा है। बालों पे मत जाइएगा, अभी मैं नहा के आई हूँ तो इसी तरीके से दिख रहा है बाल। तो उसके बाद हम लोग पाँच मिनट वेट करेंगे, पाँच मिनट दस मिनट, उसके बाद आपको सनस्क्रीन अप्लाई करना है।
इस तरीके से सनस्क्रीन को अप्लाई करना है पूरे फेस पे। सनस्क्रीन आपको डेली लगाना है। जो लोग मुझे कमेंट करते हैं कि मैम सनस्क्रीन क्या ज़रूरत है, हम लोग तो घर से बाहर ही नहीं जाते, चाहे मेरे बहुत सारे कस्टमर भी ऐसे आते हैं जो बोलते हैं कि सनस्क्रीन की क्या ज़रूरत है, हम तो बाहर ही नहीं निकलते हैं। लेकिन ज़रूरत है, आप बाहर निकलो ना निकलो, आपकी स्किन पे प्रॉब्लम्स आती हैं सन की किरणों की वजह से, आप घर के अंदर भी वो इफ़ेक्ट करती हैं, और गर्मी में तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको इस तरीके से सनस्क्रीन को पूरा फेस पे अप्लाई कर देना है। ये थोड़ी देर के बाद ऑटोमेटिकली स्किन में एब्जॉर्ब हो जाएगा। पाँच से दस मिनट के बाद जो जो पार्ट आपके बॉडी के दिखते हैं उन पर आप अप्लाई कर लीजिएगा। तो I hope कि आज की जानकारी, आज का जो वीडियो है वो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया हो और हेल्पफुल लगा हो। वीडियो पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपनी फैमिली, फ्रेंड जिनको भी आप जानते हैं सबके साथ शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो इस वीडियो का फ़ायदा उठा पाएँ और अपनी स्किन में जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको क्लियर कर पाएँ। जैसे अपने प्राइवेट पार्ट्स में भी जो डार्कनेस आ जाती है, जैसे अंडर आर्म्स हो गए, सारी जहाँ भी जहाँ भी आपको प्रॉब्लम्स है डार्कनेस की, वो भी इससे क्लियर हो जाएंगे। Skincare रूटीन से नहीं, जो पैक मैंने बताया उससे। तो thanks for watching, love you all. Makeup वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंजॉय करोगे आप Makeup की वीडियोस को। और आज का वीडियो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा किस किस ने ट्राई किया एंड आपको कितना फ़ायदा हुआ इस चीज़ से।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देखिए कितना अच्छा स्किन अंदर से ग्लो कर रहा है। आधे एक घंटे के बाद से अपने आप मैं मिरर में देख रही थी तो बहुत अच्छा सा साइन दिख रहा था। तो मैंने सोचा ये पिक क्लिक की जाए और वीडियो में एडिट की जाएगी ताकि आप देख पाओ कि कितना अच्छा ग्लो देता है एक ही यूज में।